तो चलिए दोस्तों, आज के इस lecture में हम लोग जो GIC mains और Ashram paddhati mains और भी जितने भी इंपॉर्टेंट को एग्जाम्स हैं उन सब के लिए यहाँ पे जो मैं क्या करने वाला हूँ, जो Polymers चैप्टर है, ठीक है, Polymers चैप्टर के जितने इंपॉर्टेंट questions हैं यहाँ पे मैं डिस्कस करूँगा, उसके solutions भी डिस्कस करूँगा। उसके साथ साथ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है, जिस पे बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, वो यहाँ से करना है, मैं आप लोगों को बताऊँगा इस lecture में। यहाँ से हम लोगों को 20 से 25 से 30 नंबर यहाँ से आप आने हैं Polymer से, ठीक है। ये 20 से 30 नंबर का पोर्शन रहने वाला है Polymers का। तो देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, छोटा सा चैप्टर है और काफ़ी ईजी है, बस आप लोगों को एक बार रिवाइज़ करना है। तो यहाँ पे हम लोग जानेंगे क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है, जो आप लोगों को ध्यान रखना है। देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट questions है। सबसे पहला क्वेश्चन दिख रहा होगा आप लोगों को, what do elastomers possess elastic properties, इसमें इलास्टिक प्रॉपर्टीज़ क्यों होती है। ये दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, इंपॉर्टेंट दूसरा ये क्या कह रहा है, write the monomers use for getting the following polymers. Following polymers हमें प्राप्त करना है, इसके लिए हमें क्या-क्या मोनोमर्स चाहिए, जैसे कि पीवीसी प्राप्त करना है, टेफ्लॉन बनाना है, बेकेलाइट बनाना है, और इसके साथ साथ इनकी सिंथेसिस आप लोगों को बिल्कुल रटी होनी चाहिए। बेकेलाइट हो, चाहे वो टेफ्लॉन हो, चाहे वो नायलॉन 6 हो, चाहे वो नायलॉन 6 6 हो, ब्यूना एस, ब्यूना एन, ठीक है, डेक्रॉन, नियोप्रीन भी देख लेना। तो ये जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे होंगे, why the write the name and the structure of the one of the common initiators used for the free radical addition polymerization. तो फ्री रेडिकल हम लोग पॉलीमराइजेशन करते हैं तो उसके लिए हमें इनिशिएटर चाहिए होता है। तो देखिए हम लोग सनलाइट या डेल्टा या हीट देते हैं तो क्या होता है, वो रिएक्शन इनिशिएट होती है, और हम लोग डायरेक्टली इनिशिएटर्स भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इनिशिएटर्स जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जितने भी परऑक्साइड्स होते हैं वो काफ़ी उनकी वीक लिंकेज होती है। परऑक्साइड क्या होती है, जहाँ जहाँ पर भी ऑक्सीजन ऑक्सीजन बॉन्ड होता है वो परऑक्साइड लिंकेज होती है, ये तुरंत ब्रेक कर जाती है। अब देखिए हम लोग यूज़ क्या करते हैं, जैसे कि benzoyl peroxide P H two O two, उसी तरीके से एच टू ओ टू, तो जितने भी परऑक्साइड्स वगैरह हैं ओ टू, ये क्या करते हैं, ये एज आ इनिशिएटर यूज़ होते हैं। ये क्या करते हैं, रिएक्शन की रेट को जो होता है स्टार्ट करते हैं, मीन्स रिएक्शन को इनिशिएट करने का काम करते हैं। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है जो मैंने बताया। तो उसके साथ साथ आगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, discuss the main purpose of the vulcanization of the rubber. एक नॉर्मल रबर होती है, एक वुल्केनाइज्ड रबर होती है। तो वुल्केनाइज्ड रबर और नॉर्मल रबर में डिफरेंस क्या है, नेचुरल और सिंथेटिक रबर क्या होती है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Vulcanization very very important question है। What are the monomeric repeating units of the nylon 6 6 and nylon 6, दोनों के सिंथेसिस दोनों के लिए, ठीक है, मोनोमर्स रटे होने चाहिए बिल्कुल। उसके साथ साथ जो है write the name and the structure of the monomers of the following, इनके लिए हमें मोनोमर्स बताना है, Buna S, Buna N, Dacron, neoprene, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके साथ साथ देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से क्या बनता है, how the Dacron obtained, Dacron कैसे बनता है, from the ethylene glycol and the terephthalic acid. Means तो आप लोगों को दोनों मोनोमर्स दे दिए गए हैं, मोनोमर्स दे दिया, उसके बाद कह रहा है डेक्रॉन कैसे बनाएंगे। तो टेरेफ्थैलिक एसिड हम लोगों को यूज़ करना है। तो देखिए टेरेफ्थैलिक एसिड क्या होता है, अगर बेंजीन के पैरा पोजीशन पे अगर C double O S group लगे हैं, ठीक है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, टेरेफ्थैलिक एसिड बोलते हैं। और इथाइलिन, इथाइलिन तो आप लोगों को पता है। तो यहाँ से आप लोगों को कह रहा है कि आप लोगों को डेक्रॉन कैसे प्राप्त करना है, तो आप लोग डेक्रॉन यहाँ से इन दोनों मोनोमेरिक यूनिट्स को मिलाएंगे तो डेक्रॉन बनेगा। उसके बाद क्या कह रहा है, what is the biodegradable polymers, give an example of the biodegradable aliphatic polyesters.
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको अंडरलाइन करके रखना। अब देखिए ये क्यों इंपॉर्टेंट क्यों बन जाता है, ये आप लोगों के जो है एनवायरनमेंट से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। देखिए बायोडिग्रेडेबल क्या होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होते हैं। देखिए बायोडिग्रेडेबल ऐसे पॉलीमर्स होते हैं जिनको क्या किया जा सकता है, डिकम्पोज किया जा सकता है। और नॉन बायोडिग्रेडेबल क्या होते हैं, जिनको वापस डिकम्पोज नहीं किया जा सकता है। नहीं जिनको किया जा सकता है मीन्स वो क्या होंगे, एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंजूरियस होंगे। मीन्स सनलाइट की प्रेजेंस में डिकम्पोज होते रहेंगे, डिफरेंट डिफरेंट जो होते हैं इंजूरियस रेडिएशंस को इमिट आउट करते रहेंगे, जिसकी वजह से होता क्या है, काफ़ी ज़्यादा इंजूरियस बन जाते हैं ये। तो जिससे कि एग्जांपल आप लोगों को अच्छे से पता होगा, जितनी भी प्लास्टिक यूज़ हो रही है सब क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है। क्या होता है, इसको अगर हम लोग मिट्टी के अंदर दबा भी देते हैं, ठीक है, बरी भी कर देते हैं, तो होता क्या है, इनको ना तो, ठीक है, जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं ना तो इनको खा पाते हैं, ये क्या होते हैं वैसे ही अंदर रहते हैं। तो जैसे कि पॉलीथीन वगैरह हो गया, पॉलीस्टाइरीन वगैरह हो गया, ये इसके एग्जांपल्स हो जाते हैं। लेकिन बायोडिग्रेडेबल क्या होते हैं, इनको डिकम्पोज किया जा सकता है, मीन्स ये इको फ्रेंडली होते हैं। इसका देखिए एग्जांपल मैं आप लोगों को बता दूं तो ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पी एच बी वी, ये इसका एग्जांपल हो जाता है, ठीक है। तो चलिए अब मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट सिंथेसिस आप लोगों को बता दूं, जो कि आप लोगों को ध्यान, ये आप लोगों को बिल्कुल रट्टा मार लेना है। देखिए नायलॉन सिक्स सिक्स, तो नायलॉन सिक्स सिक्स के सबसे पहले इसके मोनोमर्स जान लीजिए, ये किससे किससे बनता है। तो दिख रहा होगा आप लोगों को एडिपिक एसिड प्लस, ठीक है, हेक्सामिथाइलिन डाई एमीन, ये इसके मोनोमर्स हो जाते हैं। तो यहाँ पे adipic acid, A D I P C, adipic acid, adipic acid plus hexamethylene diamine. Hexa क्यों, यहाँ पे सिक्स कार्बन है, वो भी मिथाइलिन यूनिट्स हैं, तो वो भी छः हैं वो, इसलिए। तो यहाँ पे डाई एमीन मीन्स दो एमीन के मॉलिक्यूल्स हैं। जब ये आपस में 553 केल्विन और हाई प्रेशर पर कंडेंस होते हैं, ये क्या है, कंडेंसेशन मॉलिक्यूल्स। कंडेंस, देखो कंडेंसेशन होता है एक एडिशन मॉल, ठीक है, एक कंडेंसेशन पॉलीमर्स होते हैं, एक एडिशन होते हैं। तो देखिए दोनों में डिफरेंस क्या है। एडिशन का मतलब आप लोग समझ रहे होंगे क्या, कि डायरेक्टली ये ऐड होते चले जाएँ। अगर ये ऐड होते चले जा रहे हैं मोनोमर्स, जैसे कि आप लोग देखे होंगे C H two plus C H two double one C H two. अब जैसे हमारी पॉलीथीन बनती है, इसमें क्या होता है, ये यूनिट्स जो आती है आपस में रिपीट करती चली जाती हैं, रिपीट करती चली जाती हैं, तो इससे जो बनता है हमारा एडिशन पॉलीमर्स बनते हैं। मीन्स कोई भी लॉस नहीं होता है। लेकिन कंडेंसेशन मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, कंडेंसेशन बोल सकते हैं, पॉलीमर्स क्या होते हैं या कंडेंसेशन होता क्या है। कंडेंसेशन का मतलब ही होता है लॉस ऑफ, या तो वाटर का मॉलिक्यूल्स का लॉस हो, एन एच थ्री का मॉलिक्यूल का लॉस हो, अल्कोहल का मॉलिक्यूल का लॉस हो, मीन्स कोई ना कोई मॉलिक्यूल निकलना है। अगर निकल के कोई बन रहा है कंपाउंड तो उसे बोलते कंपाउंड बने या पॉलीमर्स बने, कुछ भी बने, उसे कंडेंसेशन बोलते हैं। अगर पॉलीमर्स ये बने हैं तो उसे हम कंडेंसेशन पॉलीमर्स बोलते हैं। एक एग्जांपल है किसका, कंडेंसेशन पॉलीमर्स का। तो यहाँ से एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूँ, इसे होमो इसे कोपोलीमर भी बोलते हैं, कोपोलीमर भी बोलते हैं। अब देखिए एक होमोपॉलीमर होता है, दूसरा कोपोलीमर्स होते हैं, दोनों में डिफरेंस क्या है। देखिए होमोपॉलीमर, होमो का मतलब क्या होता है, देखिए होमो का मतलब होता है सेम, ठीक है। Polymer का मतलब देखिए, पॉली का मतलब होता है अन मैनी जिसे बोल सकते हैं, मतलब कई सारे। तो देखिए सेम टाइप की कई सारी यूनिट्स अगर मिलके बनी हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं, होमोपॉलीमर्स बोलते हैं। अब देखिए कोपोलीमर क्या होते हैं, कोपोलीमर क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट मोनोमेरिक यूनिट्स मिलती हैं तब जाके जो हमारा Polymer बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, कोपोलीमर्स के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा नायलॉन सिक्स सिक्स जो है ये हमारा क्या है, कोपोलीमर का एग्जाम्पल है। ये दूसरा क्या है, ये कंडेंसेशन Polymers है, क्योंकि डायरेक्टली पूछ लेता है ये हमारा क्या है, कंडेंसेशन Polymers है या तो कोपोलीमर्स है या एडिशन Polymers है, होमोपॉलीमर्स है, ये सब पूछ लेता है। या तो डायरेक्टली क्वेश्चन ये दे देगा कि होमोपॉलीमर्स और कोपोलीमर्स में डिफरेंस क्या है, दोनों के एक एग्जांपल दीजिए। कंडेंसेशन Polymers, एडिशन Polymers क्या होते हैं, दोनों के एग्जांपल देते हुए समझाइए। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है साथ ही साथ। तो ये देखिए नायलॉन सिक्स सिक्स की सिंथेसिस है, आप लोगों को तैयार रखना है बिल्कुल अच्छे से। अब देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट इसके एप्लीकेशन बता दूँ मैं, तो ये देखिए किस में किस में यूज़ होता है नायलॉन सिक्स सिक्स। देखिए मेकिंग शीट्स, शीट्स बनाने में, ब्रिस्टल्स बनाने में, ब्रशेस बनाने में, जो ब्रश हम लोग यूज़ करते हैं वो बनाने में, और टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज़ में, ये सारे इसके इंपॉर्टेंट, ठीक है, यूजेस हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं हम लोग। अब देखिए यहाँ पे जो मैंने कोपोलीमर्स और होमोपॉलीमर्स को एक्सप्लेन भी किया है डिटेल में, आप लोग समझ सकते हैं। अब देखिए एक टाइप की यूनिट रिपीट होती जा रही है, different different monomeric units repeat होती जा रही हैं, तो उसे कोपोलीमर्स बोलते हैं, ऊपर वाले को होमोपॉलीमर्स के नाम से जानते हैं। देखिए अब देखिए यहाँ पे क्या दिख रहा है, सेम रिपीटिंग यूनिट्स यूज हुई है, तो आप लोग समझ जाएंगे क्या है ये, ये हमारा होमोपॉलीमर का एग्जाम्पल है, ठीक है। ये होमोपॉलीमर देखिए क्या दिख रहा है यहाँ पे, विनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड की क्या होता है, डबल बॉन्ड लगा दें, एक तरफ दो हाइड्रोजन लगाते हैं, एक तरफ सी एच, एक तरफ सी एल लगा दें, तो यहाँ से जो बनता है इसे विनाइल क्लोराइड, क्योंकि हमें पता है विनाइल ग्रुप क्या होता है, C H two double bond C H, इसे हम लोग एक वैलेंसी क्रिएट कर दें, यहाँ पे क्या होता है ये विनाइल ग्रुप बोलते हैं इसे। अगर विनाइल ग्रुप में कुछ भी ग्रुप लगा दो, ब्रोमाइड लगा दो, विनाइल ब्रोमाइड हो जाएगा, कुछ भी लगाते जाओ, ये एक्चुअली क्या है, ये विनाइल ग्रुप है। अब देखिए विनाइल क्लोराइड के कई सारे मोनोमर्स जब मिलते हैं तो क्या बोलते हैं, बस पॉली लगा दो यहाँ पे, तो पॉली विनाइल क्लोराइड बनाते हैं। इसी को हम लोग पी वी सी के नाम से जानते हैं। इसी के पाइप आप लोग यूज़ करते हैं। तो देखिए इसका यूज़ क्या, एप्लीकेशन क्या है, देखिए जितने भी पाइप्स होते हैं घर में, ठीक है, पानी वाले, ये सब बनाने में यूज़ होते हैं, और उसका और कई सारे आप लोग एग्जाम्पल्स जानते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग उसी तरीके से। और आप लोग मोनोमर्स की एग्जाम, आप इसका मोनोमर्स देखिए आप लोग क्या इथाइलिन यहाँ पे यूज़ हो रहा है, तो यहाँ पे पॉलीइथाइलिन बनना है, ये भी क्या सेम देखिए यूनिट्स यूज़ हो रही हैं, इसीलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसे होमोपॉलीमर्स के एग्जाम्पल हैं ये। अब देखिए आप लोगों को कोपोलीमर का एग्जाम्पल देख सकते हैं आप लोग। देखिए स्टायरीन प्लस ब्यूटाडाइन, तो यहाँ से जो बनना है देखिए वन कमा थ्री ब्यूटाडाइन, एक मोनोमर हो गया, ये रिपीट करेगा, और स्टायरीन ये दूसरा मॉलिक्यूल्स ये यूज़ करेगा, तो ये मोनोमर्स रिपीट होते जाते हैं। तो देखिए सोडियम डाल दिया गया, हीट कर दिया गया, पॉलीमराइजेशन हो रहा है। तो यहाँ पे जो आप लोगों को बनता है स्टायरीन कोपोलीमर बनता है, या ब्यूटाडाइन स्टायरीन कोपोलीमर बनता है। इसे एस बी आर के नाम से जानते हैं, या इसी को हम लोग ब्यूना एस के नाम से भी यहाँ पे कुछ शायद गलती लग रही है ब्यूना, हाँ सही है एक्चुअली। तो देखिए यहाँ पे इसे देखिए अगर, अगर आप लोगों को डायरेक्टली पूछ ले कि ब्यूना एस की सिंथेसिस लिखना है, देखिए ब्यूना एस, ब्यूना एस को आप लोग क्या बोलते हैं, इसको साइड कर लिया जाए। हम्म, तो देखिए इसे ब्यूना एस के नाम से भी जानते हैं। अगर ब्यूना एस के सिंथेसिस पूछ रहा है तो उसका styrene monomers plus one comma three butadiene, तो इसे हम लोग ब्यूना एस बोलते हैं। एक देखिए ब्यूना एन होता है, अगर वन कामा थ्री ब्यूटाडाइन यूज़ कर रहे हैं प्लस एक्राइलोनाइट्राइल, जिसे बोलते हैं C H two double point C H C N. देखिए अगर ये मोनोमर्स यूज़ कर रहे हैं, देखिए ब्यूटाडाइन वही रहेगा, बस हमें चेंज क्या करना है एक्राइलोनाइट्राइल को, तो उसे हम लोग ब्यूना एन के नाम से जानते हैं, ब्यूना एन, ठीक है। ब्यूना एस क्या होता है, जब स्टायरीन यूज़ हो जाए तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ब्यूना एस बोलते हैं। एस से स्टायरीन होता है, एन से तुम्हारा एक्राइलोनाइट्राइल के लिए यूज़ हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग दोनों में डिफरेंस याद रखिए। देखिए एक साथ तो तैयार होता जा रहा है, आप लोग बस को रिलेट करते रहिए, सब तैयार हो गया। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो देखिए एक साथ मैंने कई सारे क्वेश्चन बता दिए हैं। ये एक होमो, ये कोपोलीमर भी है, ठीक है, साथ साथ मोनोमर्स भी तैयार हो गए आप लोगों के, उसके साथ साथ जो तुम्हारा Polymer जो बना है वो भी तैयार हो गया। उसके साथ साथ देखिए nylon six very very important question है। नायलॉन सिक्स की सिंथेसिस कैसे करते हैं, it is obtained by heating the caprolactam. तो कैप्रोलैक्टम आप लोगों को पता होना चाहिए क्या, अगर ये क्या है हमारा साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन में ही हम लोग क्या कर देंगे, नाइट्रोजन को इंट्रोड्यूस कर दें, तो नाइट्रोजन को जो इंट्रोड्यूस करते हैं तो यहाँ पे जो बनता है हमारा कैप्रोलैक्टम बनता है। ये हमारा क्या है, कैप्रोलैक्टम कहलाता है, कैप्रोलैक्टम, ठीक है। तो ये कैप्रोलैक्टम कहलाता है। अगर कैप्रोलैक्टम की हम लोग हाइड्रोलिसिस कर देते हैं, मीन्स वाटर की प्रेजेंस में इसे हीट कर दिया जाए, तो जो हमारा बनता है वो हमारा ब्यूना एन बनता है। अब देखिए यहाँ पे अभी बताऊंगा मैं दोनों में डिफरेंस ब्यूना एन और ब्यूना एस में। तो देखिए यहाँ पे क्या किया गया है, 533 से 543 केल्विन तक हीट कर दिया गया है, हमें हाइड्रोलिसिस कर दी गई वाटर के प्रेजेंस में। ये क्या करेगा, न्यूक्लियोफिलिक यहाँ पहले एडिशन करेगा, देन तुम्हारा सब्स्टिट्यूशन, इसको रिमूव कर देगा एन एच टू ग्रुप को, मीन्स एमाइड लिंकेज को तोड़ेगा। हमें पता है एमाइड लिंकेज काफ़ी वीक होती है, इस लिंकेज को हम लोग एमाइड लिंकेज बोलते हैं। हाइड्रोलिसिस कर देते हैं तुरंत टूट जाता है, तो एमाइड लिंकेज काफ़ी वीक होती है तो तुरंत टूट जाती है। यहाँ पर भी वही होगा, तो ये बन जाता है नायलॉन सिक्स। अब देखिए सिक्स क्या बता रहा है यहाँ पे, सिक्स ये बता रहा है कि पाँच अंदर कार्बन ये वाले हैं, एक ये कार्बन, तो टोटल कितने कार्बन है, छः, तो छः कार्बन टोटल अंदर यूज़ हो रहे हैं, इसलिए इसे सिक्स बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए आप लोग यहाँ पे मैं इसके एप्लीकेशंस बता देता हूँ। तो nylon six is use for the manufacturing of the tyre cords, fabrics and the ropes. जो रस्सियाँ वगैरह होती हैं, टायर के कॉर्ड्स होते हैं, ये सब बनाने में यूज़ होते हैं, एज अ फैब्रिक यूज़ होते हैं। तो देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग इसके एप्लीकेशंस भी हो गए। तो ये चैप्टर लगभग आप लोगों का तैयार हो चुका है। आप लोगों बाकी की मेहनत जो है आप लोगों की बची है वो आप लोगों को करना है। तो चलिए थोड़े और क्वेश्चन रह गए हैं वो भी मैं आप लोगों को करा देता हूँ। Write the names of the monomers and the following polymers. तो ये Polymers जो बने हुए हैं इनके हमें मोनोमर्स बताना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों को दिख रहा होगा कौन सा है ये, अभी हम लोग पढ़ के आए हैं नायलॉन सिक्स सिक्स। अब देखिए सिक्स सिक्स यहाँ पे क्या बताता है, सिक्स सिक्स का मतलब है छः इसके कार्बन है, छः इसके कार्बन है। तो देखिए इथाइलिन डाइएमीन, ठीक है, हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन के में सिक्स कार्बन थे। अब देखिए ये हमारा क्या था, ये ये एडिपिक एसिड था। तो देखिए यहाँ पे एडिपिक एसिड, एडिपिक एसिड में भी कितने कार्बन है, चार यहाँ पे, एक ये कार्बन है, एक ये कार्बन, तो वहाँ पे भी सिक्स है। तो ये सिक्स सिक्स क्या बताता है कि मतलब छः इसके कार्बन है, छः इसके कार्बन है। तो यहाँ से क्या दिख रहा है, nylon six six plus adipic है। ये नायलॉन सिक्स सिक्स किससे बना है, तो हमारा hexamethylene diamine plus adipic acid. इसके मोनोमर्स भी देखो तैयार हो गए, साथ साथ ये पॉलीमराइजेशन कैसे करेंगे ये भी तैयार हो चुका है हम लोगों का। अब देखिए दूसरा क्या दिख रहा है, तो ये हमें नायलॉन सिक्स दिख रहा है, तो नायलॉन सिक्स भी अभी देख के आए हैं, तो कैप्रोलेक्टम से बना हुआ है। अब देखिए ये क्या है, टेफ्लॉन, ये आप लोगों को पता होगा, तो इसे टेफ्लॉन बोलते हैं। तो देखिए टेफ्लॉन किससे बन, बना होता है, तो हमें पता है क्या, पॉलीटेट्राफ्लोरो इथाइलिन मॉलिक्यूल, ठीक है। तो टेट्राफ्लोरो इथाइलिन, देखिए फ्लोरो इथाइलिन मॉलिक्यूल जब यूज़ होता है उससे हमारा टेफ्लॉन बनता है। इसको हम लोग अगर मोनोमेरिक यूनिट्स में इसको देखें तो कैसे बनेगा, देखो क्या होता है ये टेफ्लॉन। टेफ्लॉन का मतलब देखो इसे हम लोग पी टी एफ ई के नाम से भी जानते हैं। पी टी एफ ई क्या होता है, मीन्स पॉलीटेट्राफ्लोरोइथाइलिन। तो देखिए इसके मोनोमर्स तक आप लोगों को पहुंचना है, बस उल्टा चले जाइए। देखिए पॉलीटेट्रा मतलब अब क्या है, पॉली में टेट्रा आ गए हैं, क्या फ्लोरो, और इथाइलिन छुपा हुआ है यहाँ पे, तो पहले इथाइलिन बना लिए तो टेट्रा फ्लोरो लगा देना है, तो टेट्रा फ्लोरो लगा दिए तो बस बन गया ये मोनोमर्स। अब इसी का पॉलीमराइजेशन करते जाएंगे, इसके एन मॉलिक्यूल्स यूज़ होंगे, ठीक है, हीट कर देंगे, ये क्या बन जाएगा, Polymers. इसी को हम लोग बोलते हैं टेफ्लॉन। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, classify the following as addition and condensation polymers. तो मैंने आप लोगों को बताया था, ठीक है, जैसे कि टेरिलीन हो गया, बैकेलाइट्स हो गया, पॉलीथाइलिन हो गया, टेफ्लॉन हो गया। तो आप लोगों को कैटेगराइज करना होगा कि कौन सा कंडेंसेशन Polymers है, कौन सा एडिशन Polymers है। तो मैंने क्या बताया था, एडिशन Polymers क्या होते हैं, ऐसे Polymers जिसमें क्या होता है डायरेक्टली मॉलिक्यूल्स ऐड होते चले जाते हैं, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एडिशन Polymers बोलते हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे, तो बैकेलाइट, तो बैकेलाइट कैसे बनता है, तो बैकेलाइट में हमें पता है क्या, एक फॉर्मेल्डिहाइड का मॉलिक्यूल्स यूज़ होता है प्लस फिनॉल यूज़ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो होता है देखिए फिनॉल का मॉलिक्यूल यूज़ होता है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, जब ये कंडेंस करते हैं एसिड की, एसिड ठीक है, वाटर की प्रेजेंस में या बेस की प्रेजेंस में कंडेंस करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बनता है, बैकेलाइट। ये एक स्टेप आप लोगों को इसकी याद रखना, याद आ गई। तो देखिए जब ये कंडेंस होते हैं, सॉरी कुछ गड़बड़ हो गया था, तो देखिए यहाँ पे जब ये कंडेंस होते हैं बीस का मॉलिक्यूल बनाते हैं जिसे हम लोग नेवोलेक बोलते हैं, ठीक है, नेवोलेक बोलते हैं, ये स्टेप याद रखना। तो देखिए नेवोलेक कुछ ऐसा बनता है, बस यही मॉलिक्यूल्स जो है यूज़ होते जाएंगे, सबके ऊपर ओ एच ओ एच लगाते जाइए, ठीक है। आप लोग बुक में देखेंगे आप लोगों को दिख जाएगा, ठीक है। इसे हम लोग नेवोलेक बोलते हैं। जब ये नेवोलेक को जब फर्दर हीट करते हैं फॉर्मेल्डिहाइड के साथ, तब ये हमारा जो बनता है बैकेलाइट बनता है। तो ये क्या है, इसका किसका एग्जाम्पल है, ये एक कंडेंसेशन Polymer का एग्जाम्पल है। तो देखिए बैकेलाइट हो गया, टेरिलीन हो गया, ये दोनों क्या है, कंडेंसेशन है, ये दोनों क्या है, एडिशन Polymers हैं।
तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। तो चलिए अब देखिए कुछ इंपॉर्टेंट मोनोमर्स हैं जो मैंने आप लोगों को रिवाइज़ करा ही दिए हैं, आप लोगों को बस तैयार रखना है। तो देखिए यहाँ से आप लोगों को दिख रहा होगा पीवीसी का, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, ये देख लेते हैं। उसी तरीके से जिप्टल नहीं लेकिन बैकेलाइट, ये कुछ स्टायरिन वगैरह, ये आप लोगों को मोनोमर्स याद रखने हैं, प्लस उसके एप्लीकेशंस भी याद रखने हैं। तो ये आप लोगों को, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। चलिए देखें मैंने क्या क्या है, कैप्रोलैक्टोन से नायलॉन सिक्स की सिंथेसिस की हुई है, तो ये मैंने पहले ही बता दिया। अब देखिए नायलॉन सिक्स और नायलॉन सिक्स सिक्स में डिफरेंस क्या है ये आप लोगों को पता है। इसमें छः छः कार्बन यूज़ होते हैं, दोनों को मेन के मोनोमर्स भी डिफरेंट डिफरेंट हैं। अब देखिए ये कुछ लास्ट इंपॉर्टेंट बचे हैं क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। तो देखिए यहाँ से क्या दिख रहा है, what are the elastomers possess elastic property क्यों होती है, how they can differentiate between the addition condensation polymers, write the free radical mechanism of the polymerization of the ethene, ठीक है, इसके मैकेनिज्म भी पूछ सकता है। Define the thermoplastic thermosetting polymers, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके मोनोमर्स बताना है, जो लगभग मोनोमर्स आप लोगों के तैयार हो गए होंगे। तो यहाँ से देख सकते हैं आप लोग, हाँ, वोल्केनाइजेशन का मतलब क्या है, वोल्केनाइजेशन होता क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए आप लोग यहाँ से समझ सकते हैं कि वोल्केनाइजेशन क्या है। देखिए वोल्केनाइजेशन होता क्या है, जब भी नेचुरल रबड़ जो होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है, ठीक है, वो स्टिकी स्टिकी टाइप की होती है, मीन्स चपकीली टाइप की होती है, चपकती रहती है। तो इसमें हम लोग करते हैं क्या, थोड़ा सा उसकी हार्डनेस को बढ़ाने के लिए देखिए फाइव परसेंट सल्फर यूज़ किया जाता है या उससे ज़्यादा सल्फर यूज़ करते हैं। तो देखिए दो कंडीशंस में हम लोग सल्फर का यूज़ करते हैं। अब अगर फाइव परसेंट हम लोग सल्फर का यूज़ कर लेते हैं तो क्या बना देता है, इसे हार्ड रबड़ बना देता है, ठीक है, उसी सॉरी, ठीक है, इसे सॉफ्ट रबड़ बना देता है। अगर फाइव परसेंट हम लोग सल्फर का यूज़ करते हैं तो हमारी रबड़ जो होती है हल्के से सॉफ्ट हो जाती है, ठीक है। अगर, अगर हम लोग तीस से पैंतीस परसेंट अगर सल्फर यूज़ कर लेते हैं तो हमारी रबड़ जो होती है वो हार्ड बन जाती है। तो अब ये क्या किया जाता है, इसकी प्रॉपर्टी को इन्हेंस करने के लिए रबड़ की क्या किया जाता है, सल्फर ऐड करके हीटिंग दी जाती है। इसी प्रोसेस को हम लोग वल्केनाइजेशन बोलते हैं रबड़ का, ठीक है। तो आप लोग इसे डिटेल में पढ़ लीजिए। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, क्यों किया जाता है। उसके साथ साथ जो है थर्मो प्लास्टिक और थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स क्या होते हैं। अब देखिए ऐसे पॉलीमर्स होते हैं जो क्या होते हैं, रिपीटेडली सॉफ्टन हो जाते हैं अगर हीट कर दिया जाता है। लेकिन कुछ ऐसे पॉलीमर्स जिसे हम लोग क्या थर्मोप्लास्टिक बोलते हैं, लेकिन ऐसे पॉलीमर्स होते हैं जिनको अगर हीट किया जाता है, ये क्रॉस लिंक्ड वाले होते हैं, ठीक है, अगर हीट कर दिया जाता है काफ़ी हार्डन होते हैं। और क्या किया जाता है, देखो इसे दोबारा जो है सॉफ्ट करना जो है काफ़ी मुश्किल होता है। ये देखिए, तो these products can not be softened again on heating, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मोसेटिंग पॉलीमर्स बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे आप लोगों को ख़त्म हुआ, पूरा पॉलीमर्स आप लोगों को कवर हो गया है। तो आप लोग जो है कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोगों को और कौन से ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं काफ़ी टफ लग रहे हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैं बताता रहूँगा। बाकी जो भी टॉपिक्स जो आप लोग पढ़ रहे हैं टफ लग रहे हैं, ठीक है, आप लोग बताते ही रहिए, वो भी मैं क्या करूँगा उसका डिटेल में जो है हर एक चैप्टर को एक्सप्लेन कर दूंगा विद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। तो चलिए आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, जितना ज़्यादा आप लोग लाइक शेयर करेंगे उतना ज़्यादा जो है हम लोगों को इंकरेजमेंट मिलता है, ठीक है। तो उतना ज़्यादा यूट्यूब पे चैनल प्रमोट होगा, तो आप लोगों के लिए उतना ज़्यादा बेस्ट हम लोग कर सकते हैं।